अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel. आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। आपको भी नावल कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मिशाल और मानूर बैठी हुई बातें कर रही थी, या यूँ कह लें कि अपने लिए ड्रेस का सोच रहे थे कि कौन से फंक्शन पर किस कलर का और किस टाइप का सूट पहनेंगे। अच्छा अंकल आंटी, अब हम चलते हैं। हाँ बेटा ठीक है, आराम से जाओ। वाजिद खान और आशा बेगम बैक वक्त मुस्कुरा कर बोले। चलो मिशाल। दायम इसको देखते हुए कहा, जब भी मानूर बोल पड़ी, कहाँ भाई मिशाल कहाँ जाए, वो आज मेरे साथ रुकेगी। आज आप आप उसे रुखसती के बाद अपने साथ लेकर जा सकते हैं, और हाँ अगर आपको अकेले डर लगे तो मीर भी तो आपके साथ होंगे ना। मानूर ने भरपूर शरारत के साथ कहा, जबकि दायम और मीर उनको की तरह एक दूसरे की जन्म देखने लगे कि यका यक वाजिद खान का अचानक ही एक कहका गूंजा था। मिशाल और मानूर ने बामुश्किल अपने कहका का गला घूंटा था। हाँ बेटा, ये रस्म होती है कि शादी रुखसती के पहले दूल्हा दुल्हन एक साथ नहीं रह सकते। आशा बेगम मुस्कुराती बोले, जबकि दायम और मीर दोनों बेचारे अपना समूह लेकर आ गए थे। मीर और दायम एक साथ बाहर निकले थे। दायम गाय में बैठने लगा तो मीर भी साथ आ बैठा था। यार दायम, मुझे भी तेरे साथ ही ले चल, मैं अकेला क्या करूँगा। मीर ने अपना समूह बनाकर कहा, जबकि दायम ने एक बेचार की निगाह उस पर डाली, फिर गोया हुआ, यार तू तो वैसे भी मानूर के साथ एक ही घर में नहीं रहता था और मैं एक ही घर में एक ही कमरे में अपनी लिटिल फेरी के साथ रहता हूँ, कैसे गुजारूंगा उसके बिना मैं ये एक दिन। दायम ने उदासी बड़े लहजे में कहा था, यार इन रस्मों की तो ऐसी की तैसी, हमें हमारी बीवियों से दूर कर दिया है। मीर ने दहाई दी थी, जबकि दायम उसकी इस हरकत पर मुस्कुरा उठा था। अच्छा सुन मीर, चल अभी जो काम बचे हैं ना वो चल कर निपटा लेते हैं, क्या ख्याल है? हाँ ठीक है, वैसे भी फिर टाइम नहीं मिलेगा। हम्म ओके, दायम ने कहकर गाड़ी की स्पीड फुल कर दी थी। दायम और मीर थाने के अंदर दाखिल हुए थे। सामने खड़े सभी कांस्टेबल्स ने दोनों को सलूट मारा था। वो दोनों जेल का लॉक खोलकर अंदर दाखिल हुए थे। सामने ही एक शख्स को देखा जो इधर से उधर और उधर से इधर चक्कर काट रहा था। कैसे हैं होने वाले ससुर जी? दायम ने एक अदा से अफान शाह की जाम देखा था, जबकि अफान शाह के कदम वहीं पर रुके थे। दायम दुरानी और दायम के साथ मीर भी आ खड़ा हुआ था। मीर असलान भट्ट इन दोनों को देखते हुए अफान शाह ने कहा था, हाँ, अलबत्ता उनके लहजे में खौफ वाज़ेह तौर पर महसूस किया जा सकता था। कैसे हो होने वाले ससुर जी? दायम ने तंज़िया बड़े हुए लहजे में इफ्ताह किया था। दायम ने तंज भरे हुए लहजे में इस्तफसार किया था, जबकि अफान शाह खामोश रहे थे। और सुनाओ ससुर जी, जेल की हवा रास आई और यह भी बताओ कि जेल की दाल रोटी कैसी है? दायम ने मुस्कुराते हुए कहा था तो मीर भी मुस्कुरा पड़ा। अच्छा तो तुम सोच रहे होगे कि हम दोनों यहाँ पर कैसे, तो एक्चुअली मैं तुम्हें मेरी और मेरे जिगर की शादी का इनविटेशन देने आया हूँ। कल मेहंदी है, परसों शादी और तरसों वलीमा, आओगे ना तुम? दायम ने झटके में अफान शाह का जबड़ा बोचा था, जबकि मीर कहने लगा, तुम्हें क्या लगता है फाशा कि तुम अपनी इन घटिया चालों के साथ दायम को मिशाल से और माँ नूर को मुझसे दूर कर दोगे? हम्म नहीं, कतई नहीं। भूल है ये तुम्हारी। तुम्हें क्या लगता है कि दायम दुरानी और मीर असलाम बट की दोस्ती इतनी कच्ची है कि तुम हम दोनों के बीच इतनी आसानी से दरार डाल दोगे? अब अफान शाह तकलीफ से मचल रहे थे, जबकि दायम की गिरफ्त अभी तक मजबूत थी। और जब तुझसे कुछ ना बन सका तो तूने एड़ी चोटी का जोर लगाया, फिर भी कुछ हासिल ना हुआ तो तूने इतनी घटिया हरकत की। तूने इस दो टके की लड़की नताशा अंसारी, जिसका पसंदीदा मुश्किल ही हर दूसरे मर्द की तवज्जो हासिल करना, उसकी कुर्बत हासिल करना उसका शौक है, उसे मोहरा बनाकर मुझे और मानूर को दूर करना चाह। अरे क्या खुदा का खौफ नहीं आया तुझे ऐसा करते हुए? मीर ने तैश पर लहजे में कहा था। उस जैसे इंसान को कहाँ से खुदा का खौफ आएगा जिसने खुद अपनी भतीजे का सौदा किया है। दायम ने एक जोरदार मुक्का अफान शाह के मुंह पर जड़ दिया था, जबकि अफान शाह तकलीफ से करा उठे थे। दिल तो करता है कि तुझे जान से मार दूं, लेकिन तुझे मारकर मैं अपने हाथ गंदे नहीं करना चाहता। तेरी यही सज़ा है तो हमेशा इस कैद खाने में सड़े, लेकिन तुझे माफ़ी कभी नहीं मिलेगी। दायम ने सफाके से कहा था। जाते टाइम दायम और मीर एक तरह से मुस्कुराहट उसके जाम उछाली, लेकिन अफान शाह की अगली बातें उनके कदम रोक लिए थे। तुम दोनों को क्या लगता है कि मैं हमेशा इस जेल में सड़ूंगा? भूल है तुम दोनों की। उल्टी गिनती गिनना शुरू कर दो, क्योंकि बहुत ही जल्द तुम दोनों की ज़िंदगी में मैं फिर से एक नए सिरे से लौटूंगा। एक बार फिर से दो मोहब्बत करने वालों को मैं जुदा करूंगा। एक बार फिर से तारीख अपने आप को दोहराएगी। कहते हुए अफान शाह का कहका बुलंद हुआ था। और तुझे ऐसा क्यों लगता है कि तू इस बार भी अपने काले धंधों और काले कारनामे सर अंजाम देने में कामयाब होगा? भूल है तेरी, क्योंकि आपकी बात तेरे सामने दायम दुरानी नहीं पॉइजन खड़ा है जो किसी पर रहम नहीं खाता। दायम ने अपनी नीली गहरी आंखें अफान शाह की आंखों में गाड़ते हुए, जबकि उसके चेहरे पर एक पुरअसरार मुस्कुराहट ने अफान शाह को मुकम्मल चुटकी लेने पर मजबूर कर दिया था। वक्त बताएगा दायम दुरानी इस बार किसकी जीत होगी और किसकी हार। बिल्कुल ठीक कहा तुमने, लेकिन इस बार वक्त तेरा नहीं हमारा होगा, एक दिलकश मुस्कुराहट के साथ ही मीर ने कहा, जबकि वो दोनों वहां से वॉक आउट कर गए थे। बहुत जल्द लौटूंगा मैं फिर से एक नई कहानी के साथ। एक बार फिर से इज्जतों को पामाल किया जाएगा। एक बार फिर से दो मोहब्बत करने वालों को मैं जुदा करूंगा। एक बार फिर से तारीख अपने आप को दोहराएगी और आपकी बार एक ऐसा तूफान आएगा जो सबको अपनी लपेट में ले लेगा, अफान शाह ने जुनूनियत से भरपूर लहजे में कहा था। रात को मिशाल और मानूर एक साथ ही एक रूम में थी, क्योंकि सुबह इन दोनों की मेहंदी थी, लिहाजा वो दोनों अब जब एक साथ ही एक ही साथ वक्त गुजारना चाहती थी। मानूर को हमेशा आशा बेगम ने किसी काम से बुलवाया था, लिहाजा वो मिशाल को दस मिनट का कहकर नीचे आए थे। मिशाल अभी अपना नाइट सूट पहनकर बाहर निकली और बालों को जूड़े की शक्ल में कैद करने के बाद लेटने ही लगी थी कि उसके फ़ोन पर मैसेज नोटिफिकेशन आया था। लिटिल फेरी, मुझे नींद नहीं आ रही। टाइम का मैसेज देकर खुद ब खुद उसके होंठों पर मुस्कुराहट रेंगे थे। क्या है? मिशाल ने उसे तंग करने के अंदाज में लिखा।
यार, मुझे तुम्हारे बिना नींद नहीं आ रही, मैं बेड पर अकेला हूँ और मुझे डर भी लग रहा है, दायम ने मुस्कुराई एक्टिंग करते हुए कहा था, जबकि the great Daim Durrani जो सबको डराते हैं खुद कैसे डरने लगे, जबकि मिशाल का जोरदार कहकर गूंजा था। तो अब मिशाल ने होंठ वही लहजे में कहा, तो अब ये कि तुम मेरे पास आ जाओ ना my little फेरी। दायम का लहजा इतना प्यार भरा था कि बेसाता ही मिशाल को उस पर प्यार आया था। मैं कैसे आऊँ? हम्म, तुम कैसे आओगी? तो ऐसे करते हैं, मैं आ जाता हूँ अभी पाँच मिनट में तुम्हारे पास। अरे नहीं नहीं, ज़रूरत नहीं है आपको, थोड़ा सब्र रखें, बस कल ही की तो बात है, मिशाल ने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि दायम भी उसकी बात पर मुस्कुरा दिया था। अच्छा ठीक है, लेकिन एक किस दे दो अच्छी सी मीठी सी, जिससे कल तक तुम्हारी जुनूनी और शिद्दत पसंद शोर का गुजारा हो जाए। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, किसी सूरत नहीं, चुप करके सो जाए। हम्म, मतलब कि तुम नहीं दोगी my little फेरी? जी, मिशाल ने मुख्तसर टाइप का कहा था। ओके, तो मैं खुद ले लूँगा, वो भी कल। और तुम जानती हो ना my little फेरी कि मेरी किस कैसी होती है। और मिशाल को अपने होंठ पे लगा वो कट याद आया था, जिस पर वह शर्माने के साथ साथ घबरा भी गए थे, क्योंकि दायम सिर्फ जुनूनी और शिद्दत पसंद ही नहीं था। जब जब उसे मिशाल की कुर्बत नसीब होती थी, उसका लहजा दीवानगी शिद्दत इख्तियार कर जाता था, जिसे मिशाल जंगली का नाम देती थी। हाँ नहीं, मैं देती हूँ ना, कहकर मिशाल ने बहुत से किस एमोजी दायम को सेंड किए थे और शर्मा कर अपने चेहरे पर अपने दोनों हाथ रखे थे, जबकि दायम ने मुस्कुराते हुए इस रिप्लाई में ये इमोजी सेंड किया था, जिस पर मिशाल ने घबरा कर फौरन ही फ़ोन स्विच ऑफ कर दिया था। मानूर अभी ऊपर अपने कमरे में जा ही रही थी कि अचानक ही उसके फ़ोन पर एक नोटिफिकेशन आया था, जिसमें लिखा था लव you जान, और बहुत सारे एमोजी मीर साहब की जानिब से भेजे गए थे। मानूर के चेहरे पर एक शर्मीली मुस्कुराहट ने अहाता कर लिया था, लेकिन उसने कोई भी रिप्लाई नहीं दिया था। दो मिनट के बाद फिर से मैसेज आया था। जब मानूर अंदर दाखिल हुई तो मिशाल सोने के लिए लेट चुकी थी, लिहाजा उसने आगे बढ़कर लाइट ऑफ की और फ़ोन भी साइलेंट पर किया था कि मिशाल की नींद में कोई भी रुकावट न आए। मिशाल सो गई थी क्योंकि मानूर काफ़ी लेट ऊपर आए थे। उसने मैसेज ओपन किया, रिप्लाई क्यों नहीं करी? मेरी मर्जी, मिशाल ने मीर को तंग करने के लिए लिखा था। हम्म, ठीक है, सिर्फ कल का दिन है, जितना मर्जी तंग करना है ना कर लो। वैसे भी परसों मेरा दिन होगा, मैं तंग करूँगा और तुम बर्दाश्त करोगे मुझे अपनी नन्ही सी जान पर। मीर ने बेबाकी से टाइप किया था, जबकि मानूर की तो आंखें खुल गई थी उसका मैसेज देखकर। एक बात साथ साथ बताना, ये जब जब तुम मुझसे बात करते हुए या मेरे करीब आते हुए ये इमरान हाशमी वाली रूह तुम्हें कहाँ से आ जाती है? मानू ने कहा था। जाने मीर, ये मेरे बेसाख्ता और कुदरती जज्बात है जो सिर्फ तुम्हें देखकर उमड़ आते हैं, मीर ने मासूमियत से कहा था, जबकि मानूर हल्का सा मुस्कुराई थी। ओके गुड नाइट, मुझे नींद आ रही है, मानू ने कहा। लेकिन अब मुझे नहीं आ रही नींद तुम्हारे बिना। हम्म, तो क्या करूं मैं अब, मानूर ने कहा। प्यार करो मुझे। मीर के यूं कहने पर मानूर का चेहरा लाल हो गया था। छिछोरे इंसान, मानूर ने कहा। हम्म, सिर्फ तुम्हारा छिछोरा, मीर ने कहा था हाँ सिर्फ मेरा चचोरा। और मानूर के यूं कहने पर मीर भी मुस्कुराया था। मीर ने लातादाद किस इमोजी मानूर को सेंड किया था, जबकि मानूर शर्मीली मुस्कुराहट लिए हुए एक दिल वाला इमोजी इमेजी एम मीर को सेंड कर दिया था। जालम बीबी मीर ने दहाई दी थी, जिस पर मानू ने मैसेज देकर मोबाइल ऑफ कर दिया था। साथ ही उसके लबों पर एक शरीर से मुस्कुराहट भी बिखर गए थे। आज इन दोनों की मेहंदी थी। सुबह से शोर और हल्ला गुल्ला जारी था। बिलाहिर मेहंदी का वक्त भी करीब आ ही गया। सब लड़कियां रंग बिरंगे लिबासों में मलबूस इधर उधर जा रही थी। सजावट का काम ज़बरदस्त था। एक बहुत ही शानदार होटल जो कि इस्लामाबाद में वाक़ था, जिसका नाम था फोर्ट्रेस इवेंट कम्प्लेक्स। इस हाल में मेहंदी का इंतज़ाम किया गया था। हाल में दो झूले रखे गए थे जिनको पीले और सफ़ेद फूलों से सजाया गया था, जिसके गुलाब की पत्तियां हर तरफ बिखरी हुई थी। सामने ही मेन एंट्रेंस पर दो बोर्ड लगे हुए थे जिन पर बड़े लफ्ज़ों से लिखा हुआ था दायम वेड्स मिशाल और मानूर वेड्स मीर। दूसरे बोर्ड पर लिखा हुआ था सब बहुत ही खुश दिखाई दे रहे थे। दायम और मीर ने हरे और पीले रंग की कुर्तियों के साथ ही सफ़ेद रंग की शलवारें ज़ेब तन कर रखे थे, जिसमें वो दोनों भरपूर मर्दाना वजाहत का शिकार लग रहे थे। बहुत सारी लड़कियां आज जेलस हो रही थी। आखिर वो कौन खुशनसीब लड़कियां जिनके नसीब में इतने हसीन और मुकम्मल मर्द लिख दिए गए थे। दायम और मीर कब से मिशाल और मानूर का वेट कर रहे थे, जबकि वो दोनों आने का नाम ही नहीं ले रही थी। अचानक ही वहां पर डीजे ने एक सॉन्ग प्ले किया था। कब से आए हैं तेरे दूल्हे राजा, अब देर ना कर जल्दी आ जा। तेरे घर आया मैं आया तुझको लेने, दिल के बदले में दिल का नजराना लेने। मेरी हर धड़कन क्या बोले है, सुन सुन सुन, साजन जी घर आए, साजन जी घर आए। दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए। बबी सॉन्ग चल ही रहा था कि सामने से मिशाल और मानूर आती हुई दिखाई दी थी। यूं लग रहा था जैसे आसमान से परियां उतर आई हों। दोनों ने पीले और हरे रंग की कमीजों के साथ ही चूड़ीदार पजामे ज़ेब तन कर रखे थे। एक ही जैसा मेकअप जिसमें सिर्फ आंखों में काजल, मस्कारा, आईलाइनर्स और होंठों पर पिंक कलर की लिपस्टिक लगा रखे थे। फूलों से बनी गुलाब और मोतियों की जुड़ली, जबकि मेहंदी से भरे हुए दोनों के हाथ इंतहाई खूबसूरत लग रहे थे। बालों की खूबसूरत सी चुटियां बनाकर उनमें मोती के फूल लगे हुए थे। और कलाइयों में दोनों ने बढ़ बढ़ कर हरे और पीले रंग की चूड़ियां और गजरे पहन रखे थे। दायम और मीर ने नजरें हटाना मुश्किल हो गया था। वो दोनों इन दोनों के बराबर में आ बैठे थे। मीर की बोलती हुई नजर से मानूर बहुत हाई हो रही थी और दायम साहब की आंखें ही मिशाल के चेहरे पर फिक्स हो गए थे। यका यक ही दो वहां पर मेहंदी के हवाले से तमाम लड़कियों की फरमाइश पर डीजे ने एक और सॉन्ग प्ले किया था।
मेहंदी लगा कर रखना, डोली सजा कर रखना, लेने तुझे आए गोरी, आएंगे तेरे सजना। आपके बाद दाइम उठा और डांस करना शुरू किया, जबकि बाकी सब हैरान थे उसे देखकर कि दाइम तुरानी वो भी इतनी खुशी से नाच रहा है। जब आपको आपका मन चाहा हमसफ़र मिल जाए ना तो यूं ही खुशी होती है, इत्मीनान होता है, सुकून होता है। आखिरकार कितनी मुश्किल से गुजरने के बाद उन ये खुशी और सुकून बड़े नसीब हुए थे। आखिर क्यों कर ना वो खुश होते। मीर भी उसके साथ आज शामिल हुआ था। अब दोनों गाने पर डांस कर रहे थे, जबकि मिशाल और मानूर भी उनके संग संग थे। इन चारों को यूं ही हंसता मुस्कुराता हुआ देखकर आशा बेगम और वाजिद खान ने मुस्कुराते हुए उनको यूं ही सदा खुश रहने की दुआ दी थी। मेहंदी के रसूमात शुरू हो चुके थे। सब बारी बारी आकर मेहंदी लगाते जा रहे थे इन चारों को। मानूर जो स्टेज पर लड़के और लड़कियों को नाचता हुआ देखकर तालियां बजा रही थी और मुस्कुरा रही थी कि अचानक ही उसका हाथ मीर की गिरफ्त में आ गया था। क्या कर रहे हैं मीर, छोड़े, कोई देख लेगा। ओहो यार, ये तो तुम इतना डरती हो ना, किसी गैर का हाथ थोड़ी ना पकड़ा है, अपनी हक हिलाल की बीवी का हाथ पकड़ा है। मीर ने शरारत से कहा था, जिस पर मानू ने उसे एक गुरी से नवाजा, जबकि मीर उसकी गुरी का कोई भी असर ना लेता हुआ झुका उसके गाल को शिद्दत से चूम लिया था, जबकि मानूर तो उसकी अफ्ताब पर घबरा गए थे। मीर हटे पीछे, कोई देख लेता तो। मानूर ने उसे घूरते हुए कहा था और एक ज़बरदस्त थप्पड़ उसके बाजू पर दे मारा, जबकि मीर के मुंह से हल्की सी कराह निकली। ओ क्या हुआ, दर्द हो रहा है क्या ज़्यादा? दर्द हो रहा है क्या ज़्यादा? सॉरी, मानू ने नम लहजे लिए कहा था, जबकि मीर के रगों में सुकून की एक लहर दौड़ गए थे कि कोई है जिसकी इतनी फिक्र करता है। वैसे जान तुम क्या चीज़ हो, पहले मारती हो फिर प्यार भी करती हो। मीर ने मानूर के जन्म देते हुए आंख मारते हुए कहा था, जबकि मानूर ने एक गुड़ी से फिर से उसे नवाजा था, जिस पर वह खुलकर मुस्कुराया था। मिशाल आपी, कोई बच्चा मिशाल के पास आया तो उसने गर्दन मोड़कर उसके जन्म देखा था। जी मिशाल आपी, वो ऊपर कमरे में आपको कोई बुला रहा है। अच्छा, लेकिन मुझे कौन बुला रहा है? पता नहीं आपी, बस उन्होंने कहा कि आपको बुला दूं। ओके बेटा ठीक है, आप जाओ, मैं देखती हूँ। मिशाल आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई ऊपर गई, मगर वहाँ तो कोई नहीं था। कौन है? एक्सक्यूज़ मी, कोई है? मुझे किसने बुलाया था? लेकिन कोई जवाब नहीं आया। लगता है बच्चे ने शरारत की होगी। वह उसे कहकर नीचे के जन्म जाने लगे, जब भी किसी ने उसे बाजू से पकड़कर अंदर खींच लिया। उससे पहले कि वो चीख मारती, दाइम ने अपना उसके अपना हाथ उसके मुंह पर रखकर उसके चीख का गला घोंटा। मिशाल की आंखों में हैरानगी दर आई थी। मिशाल दाम ने इशारे से चुप रहने का इशारा किया था और अपना हाथ उसके मुंह से हटाया था। दाएं, आप यहाँ इस वक्त क्या कर रहे हैं? फ़ौरन नीचे जाएं, किसी ने देख लिया तो क्या सोचेगा? अरे मेरी बला से सब बाद में जाएं, मुझे किसी से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तो अपनी लिटिल फेरी को करीब से देखना चाहता था बस, क्योंकि दूर से देख कर मुझे सुकून नहीं मिल रहा था। दाइम ने एक नज़र उसके खूबसूरत सरापे की जन्म देखा था। बहुत ही खूबसूरत लग रही हो लिटिल फेरी। दाइम जज्बात से चूर लहजे में खोया हुआ था, जबकि मिशाल से नज़रें उठाकर देखना मुश्किल हो गया था।
तुम जानती हो माय लिटिल फेरी, जब मेरी वजह से तुम्हारे चेहरे पर लाली आती है ना, तब तक मेरा दिल चाहता है कि मैं यूं ही तुम्हें देखता रहूं और तमाम उम्र यूं ही कट जाए। तुमने दायम तुरानी को अपना असीर बना लिया। मिशाल दायम तुरानी, दायम ने बैठते हुए लहजे में कहा था और दायम थोड़ा मज़ीद करीब हुआ जबकि मिशाल थोड़ा दूर हुए, इतना कि वो पीछे से दरवाजे से जा लगी और बस दायम साहब को मौका मिलने की देर थी, उसने फ़ौरन अपने दोनों हाथ दरवाजे पर आकर उसके फरार होने की राह मुस्तहिद की थी। दायम की हद दर्जा कुर्बा पर मिशाल का सांस सीने में अटका था। यका यक दायम की नज़र मिशाल के मेहंदी से भरे हुए हाथों पर पड़ी थी। लिटिल फेरी, तुमने मेरा नाम लिखवाया है ना? दायम इसके मेहंदी भरे हुए हाथ पकड़ कर पूछा था। जी। मिशाल ने दायम की कुर्बत के ज़ेरे असर हिकलाते हुए जवाब दिया था। अच्छा तो मैं उसमें अपना नाम ढूंढूं? दायम ने पुरजोश लहजे में कहा था। नहीं नहीं, अभी नहीं दायम, प्लीज़ आप जाएं, अभी मुझे नीचे जाना है, मुझे सब ढूंढ रहे होंगे। मिशाल के कहने की देर थी कि दायम ने मिशाल के कमर पर हाथ रखकर उसे अपने जाम खींचा था। मिशाल उसकी इस हरकत पर बुखला सी गई थी जबकि दायम उसकी हालत से लुत्फ उठा रहा था। अच्छा एक शर्त है, फिर जाऊंगा। कैसी शर्त? यार हिकलाना तो बंद करो ना, खा नहीं चाहूँगा तुम्हें, इंसान ही हूँ, गौर से देखो। जबकि दायम के यूं बोलने पर मिशाल को हंसी तो बहुत आई, लेकिन कंट्रोल कर गई क्योंकि जानती थी कि सामने खड़ा बंदा मिनटों में उसकी नन्ही सी जान मुश्किल में डाल देता है। कल रुखसती है तो रुखसती के बाद तुम्हें मेरे लिए अपनी खूबसूरत आवाज़ में गाना गाना होगा, मंजूर है? क्या आपको किसने कहा कि मैं गाती हूँ और मेरी आवाज़ खूबसूरत है? मिशाल हैरान होती। मेरी बहन ने बताया था। दायम ने मुस्कुराते हुए कहा। कौन सी बहन ने? मिशाल ने आबे उचकाते हुए कहा, माँ नूर ने। जबकि मिशाल ने दिल ही दिल में माँ नूर को काफ़ी अलकाबात से नवाजने लगे थे। कमीनी औरत, अल्लाह पूछे तुझे, मुझे फंसा कर खुद कितने आराम से बैठी है ना नीचे। मिशाल की आवाज़ वाकई में बहुत खूबसूरत थी, वो अक्सर गाती थी, लेकिन इस बात का इल्म सिर्फ माँ नूर को था। कहाँ खो गई लिटिल फेरी? दायम ने मिशाल को देखकर पूछा था। ओके ठीक है, जैसा आपने कहा वैसा ही करूँगी। मिशाल ने जान छुड़ाने के लिए कह तो दिया था, लेकिन वो जानती थी कि दायम भी उससे वो करवा करेगा जो उसने कहा है। आप प्लीज़ छोड़ दें। मिशा ने इल्तजाई से उसकी जान देखते हुए कहा था। तुम मुझे बहुत ही तड़पाती हो लिटिल फेरी, पर कोई बात नहीं, आज की रात बाकी है, सिर्फ कल की रात तो मेरी होगी ना, और कल मैं चुन चुन कर बदले लूँगा। कल तुम्हें हकीकत में बताऊंगा कि दायम तुरानी वाकई में किस हद तक तुमसे मोहब्बत करता है। वह हमार अलूत लहजे में कहते हुए उसकी नाक को चूम गया था, जबकि मिशाल के चेहरे पर गुलाल टूट कर बिखरा था। उससे पहले कि वह कोई और हरकत करता, मिशाल ने अपना मेहंदी भरा हुआ हाथ उसके होंठों पर रखकर उससे एक गुड़ी से नवाजा और खुद को उसकी गिफ्ट से आज़ाद करवाते बाहर निकल गए। जबकि दायम ने अपनी हथेली के जाम देखा जिस पर पिंक कलर की लिपस्टिक का निशान वाज़ेह हो रहा था, क्योंकि जब उसने मिशाल के मुंह पर हाथ रखा था तब मिशाल की लिपस्टिक दायम की हथेली पर लग गई थी। दायम ने एक नज़र इस निशान को देखा और फिर मिशाल की खुशबू को महसूस करते हुए दीवानगी से उसे चूम लिया था।
इन दोनों की नोक झोंक तो तमाम उम्र यूं ही चलनी रहनी थी। आखिर को इन चारों की मंजिल जो एक थी और वो मंजिल थी मोहब्बत। रात के तक मेहंदी का फंक्शन चलता रहा था और फिर रात के बारह बजे सब अपने घर में लौट गए थे। इन चारों को बेताशा दुआएं देते हुए हमेशा खुश रहने के। वह चारों ही आज की रात अपने आने वाली खुशहाल ज़िंदगी के मतलब मुख्तलिफ़ किस्म के ख्वाब बुनने में मसरूफ़ थे। आखिरकार बहुत सारी मुश्किलात और परेशानियों का सामना करने के बाद उन्हें यह खुशियाँ नसीब हुई थी। इन चारों ने सब्र का दामन थाम कर रखा था। अगर किसी एक की हिम्मत टूटने लगती तो उसका हमसफ़र आगे बढ़कर उसे थाम लेता, उसे हौसला देता, अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाता, उसको संभाल लेता था। जो यकीन की राह पर चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी, जिन्हें वसवसों ने डरा दिया वो कदम कदम पर बहक गए। दायम और मीर आज खुले आसमान तले बैठे हुए थे। दोनों आसमान पर चमकते हुए सितारों और चांद को देखे थे कि यकायक मीर ने कहा, दायम यार कितनी मुश्किलों के बाद हमें ये सुकून के लम्हे नसीब हुए हैं ना। कितनी ही आजमाइशों के बाद यह खूबसूरत चांदनी रात आई है जिसको सुबह इंशाअल्लाह सुनहरी होगी। मीर तू जानता है आजमाइश के बाद तुम जब अल्लाह के करीब हो जाते हो ना तब वो तुम्हें ऐसी अनदेखी ताकत देता है कि तुम इन तमाम हालात से न डर होकर लड़ जाती हो जो तुम्हारी नज़र में नामुमकिन होते हैं। जानते हो वो तुम्हें इतनी हिम्मत क्यों देता है? क्योंकि जब उस पर यकीन रखते हो ना तब वो तुम्हें यकीन के मोजज़े दिखाता है। जब तुम उसे अपने लिए काफ़ी कर लेते हो ना तब वो तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाता है। दायम ने कहा था, जबकि मीर उसके गले बेसाता लगा था। मुझे तुझ पर फ़ख्र है दायम, तू मेरा दोस्त नहीं मेरा भाई है। मीर ने नम लहजे में कहा था। और मुझे हमारी दोस्ती पर फ़ख्र है मेरे भाई, दायम ने मुस्कुराते हुए कहा था। वैसे भी मीर मेरा मानना है कि आप तब तक नहीं हार सकते जब तक आप खुद ना हार मान लें। हाँ तो तूने ठीक कहा ना, मीर ने दायम का साथ दिया था। सच्चा और मुखलिस दोस्त आपको बहुत मुश्किल से मिलते हैं, जब मिल जाएं तो उसके साथ मिलकर आप बड़ी से बड़ी मुसीबत का सामना कर जाते हैं। सुबह का सूरज तुलू हो चुका था। आखिरकार एक अंधेरी रात के बाद एक सुनहरी सुबह आ ही गई थी जो इन चारों की मुंतज़िर थी। आज माहनूर और मिशाल की रुखसती थी। सुबह से हल्ला गुल्ला शोर गुल जारी था। आयशा बेगम तो सुबह से गिन चक्कर बनी हुई थी। बारात के आने का वक्त हो गया था। बहुत ही सारे बहुत ही खुश दिखाई दे रहे थे। मीर और दायम ब्लैक और रेड कलर की शेरवानी ज़ेब तन कर रखी थी जिसमें वो किसी रियासत के शहजादे ही लगे थे, जबकि माहनूर और मिशा ने रेड ब्लैक कलर और गोल्डन कलर का लहंगा ज़ेब तन कर रखा था। यूं लगता था जैसे जैसे आसमान से हूरें उतर आई हों। इन दोनों को मीर और दायम के साथ बिठाया गया था, जहां बहुत ही आरामदेह सिल्वर और वाइट कलर के सोफे पर वो चारों बर्जमान हुए थे। यही हर जानिब रंग बिरंगी लाइट्स, गुलाब के फूल, उनकी पत्तियां मोती के फूलों की मालें लगी हुई थी। उनकी शादी एक यादगार शादी थी। दाइम और मीर से अब नज़रें हटाना मुश्किल हो रहा था। कोई इतना प्यारा कैसे हो सकता है, ये उन्होंने पहली बार जाना था। मानूर और मिशाल अब इन दोनों की नज़रें हाई फोर थी। मीर की बर्फतगी मानूर को मोम की तरह पिघला थी, जबकि दाइम की पुरतपिश निगाहें खुद पर महसूस करते मिशाल खुद में सिमटती जा रही थी। आला पैमाने पर शादी का इंतज़ाम किया गया था। नामवर बिजनेसमैन और सियासतदान मदू थे। हर कोई रश्क भरी निगाहों से उन चारों का देख रहा था। खाने में भी आला किस्म के डिशेस मौजूद थे, जबकि मानूर और मिशाल ने तो घबराहट के मारे खाना ही नहीं खाया था। आखिरकार रुखसती का शोर उठा था और वह दोनों अपने पिया घर सुधार गई थे, सबकी शफकत और दुआओं के साथ और कुरान के साए तले। मानूर को मीर के कमरे में बिठा दिया गया था। मीर का बेडरूम नहायत ही कुशादा था। उसकी दीवारों पर हल्का नीला और सफ़ेद पेंट हुआ था, साथ ही वार्डरोब और अटैच वॉशरूम था। वो घर बिल्कुल वैसे ही था जैसे कि मानूर ने सोचा था। मानूर की घबराहट के मारे इंतहाई बुरी हालत हो रही थी। दिल पूरी तरह से धड़क रहा था, मानो जैसे अभी निकल कर बाहर आ जाएगा। दो घंटे होने को थे, ना जाने मीर कहाँ था अब तक। मानूर बेचारे की कमर अकड़ गई थी अब बैठ बैठ कर एक ही पोजीशन में। लिहाजा उसने लेटने का सोचा, लेकिन जैसे ही लेटने लगी उसको बाहर किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। दिल अब धड़क धड़क कर पागल हुआ जा रहा था। मीर आहिस्ता से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था और फिर दरवाजे का लॉक लगाया, जिस पर मानूर का दिल कानों में धड़क रहा था। वो आगे बढ़ा, चलता हुआ सोफे के करीब गया था और अपनी शेरवानी उतार कर सर पर रखी थी। फिर चलता हुआ उसके करीब आया था। उठो, मीर ने कहा, जबकि मानूर ने नासमझी से देखा था। क्या सुनाई नहीं देता? मैंने कहा उठो। मीर की थोड़ी सी साथ हवा पर वो बेड के ऊपर से उछल कर उठी। पास आओ मेरे। मानूर कदम पा कदम चलती हुई उसके पास गई थी, लेकिन कुछ फासले पर रुके। मैंने कहा और पास आओ। मीर की गंभीर आवाज़ सुनकर उसके जिस्म में सुनसुनी सी दौड़ गए थे। वो बिल्कुल उसके करीब जाकर रुके थे और मीर ने उसके कमरे में आ डाल कर उसकी जानम खींचा था। वो कटी हुई डाली की तरह उसके सीने से जा लगे थे। हम्म मीर को मानूर की उड़ी हुई रंगत देखकर हंसी तो बहुत आई, लेकिन कंट्रोल कर गया। राजी करो मुझे। क्या? लेकिन मैंने क्या किया है? मैं तुमसे अभी तक पूछना से राजी नहीं हुआ। राजी करो मुझे। जबकि मानू ने ये बेचार की निगाह उस पर डाल दी। मीर का बस नहीं चल रहा था, अपना सारा का सारा जुनून उस पर अभी लौटा दे। क्यों? वो इस कदर खूबसूरत लग रही थी कि मीर के दिल की तार छिड़ गए थे। आंखों में काजल, पलकों पर मस्कारा, साथ ही आई लाइनर, होंठों पर रेड कलर की लिपस्टिक, पाँव में पायल का, कानों में झुमके, गाल गले में खूबसूरत सा हार, नाक में छोटी सी बाली, जबकि खूबसूरत काले बाल जुड़े में मकीर थे। उसकी चूड़ियों की खनकती हुई आवाज़, मेहंदी की खुशबू और पायल की छन छन करती हुई मीर को मदहोश कर रहे थे। लेकिन फ़िलहाल उसका मूड उसे तंग करने का था। तो मुझे प्रपोज करोगी अभी, वो भी फनी वे में। जबकि मानूर की आंखें खुली रह गई थी कि उसका शोहर बजाय उसकी तारीफ करने के उसी से इजहार करवा रहा था। जल्दी करो, दो मिनट है, मीर ने कहा था। ओके वेट, सोचने दे मुझे। कुछ देर सोचने के बाद वो गोया ही, क्या आप मेरे बच्चों के पापा बनना पसंद करेंगे? मानू ने मासूमियत से कहा, जबकि मीर का फलक शिगाफ कहकहा गूंजा था और मानू ने अब नज़र नहीं उठाई जा रही थी।
तब भी मीर ने कहा, ओ my God, you are so funny Noor यार। हाँ हाँ वेरी फनी। आपने तो कहा था कि मुझे फ़नी वे में प्रपोज करो, मैं तो वही कर रही थी। मानूर ने उतराते हुए कहा था, जबकि मीर मुस्कुराया था और मानूर उसको खुद की गिफ्ट से आज़ाद करवाते हुए खिड़की के पास जाकर थी। मीर उसके पीछे गया था, उसके पीछे से अपने हंसा में लिया था। जाने मीर, एक बात कहूँ? मीर के हम्मा ज़दा बाबा पर वह खुद में समेटी थी। वह आसमान पर चाँद देखी थी। तुम इस चाँद से भी ज़्यादा खूबसूरत हो मेरी जान। मैं कभी तुमसे नाराज़ नहीं होता था, क्योंकि धड़कन का दिल से नाता है और मैं दिल हूँ और तुम मेरी धड़कन। मीर की इस कदर खूबसूरत से इजहार पर मानूर की आंखें नम हुई थी, जबकि मीर ने उसको अपनी जानम मोड़ते हुए उसके आंसू अपने लबों से चुन लिए थे। इन हसीन आंखों पर जुल्म मत किया करो जाने मीर। मीर ने आगे बढ़कर उसके कान के लोगों को चूमते हुए कहा था, जबकि मानूर उसकी मोहब्बत पर सरगोशियों से उसके दीवानेपन से खुद में सिमटी थी। अच्छा चलो, जब तुमने इजहार भी कर ही दिया है कि उससे पहले कि वो कुछ कहता, मानूर बोली कि मुझे आपसे मोहब्बत है, वह मोहब्बत जिसकी कोई हद नहीं। आप मुझे ज़िंदा रहने के लिए सांसों से भी ज़्यादा ज़रूरी हो गए हैं। मानूर के इस कदर प्यार भरे इजहार पर मीर का दिल झूम उठा था। आज मानूर की नफरत की, उसकी अना की शिकस्त हुई थी मोहब्बत के आगे। मीर ने कुछ कहने के लिए लब खोले ही थे कि मानूर ने उसके होंठों पर अपने मेहंदी भरे हाथ रख दिए और कहने लगे, खुद पर पहले ना इतना यकीन था मुझको हो पाया, मुश्किल से घड़ियाँ आसान हुई अब जो तू आया। जबकि मीर यका यक यका टक मानूर को दीवाना वार देखे रहा था। मानूर को जब एहसास हुआ कि वो मीर के कितने करीब खड़ी है तो खुद को कोसते हुए उससे दूर जा खड़ी। उसका दिल कानों में धड़क रहा था। उससे पहले कि वो उसे मज़ीद दूर होती, मीर ने उसे अपनी जानम खींच लिया। मानूर को हया से बोझल पलकें उठाने में दिक्कत पेश आ रही थी। मीर ने इतने खूबसूरत नज़ारा पहले कभी ना देखा था। उसने आगे बढ़कर उसके गाल पर अपने दांत जोर से करे थे। अपनी जुनूनियत की छाप छोड़ते हुए वह सरगोशी करने लगा। कहा था ना कि मेरी हर एक तरफ का, मेरी शिद्दत का, मेरी दीवानगी, मेरी जुनूनियत का हिसाब देना होगा। कहकर उसके सब्र का पैमाना लबरेज हुआ था। वो दीवाना वार अपनी सांसें उसमें अंडेल रहा था। उसकी गिफ्ट इतनी सख्त थी कि मानू को अपनी जान जाती हुई महसूस हुई थी। क्या नहीं था उसके लम्स में जुनूनियत, दीवानगी, शिद्दत। काफ़ी देर बाद अपनी मनमानी करने के बाद जब वो पीछे हटा तो मानूर का चेहरा लहू के रंग जैसा हो गया था। उसको यूं ही अपनी बाहों में उठाए वो बेड के जाना बड़ा था और आराम से उसे बेड पर बिठाया। फिर खुद भी उसके पास आ बैठा था और डर से और ड्रा से एक मामूली डिबिया से खूबसूरत सोने की चेन निकाली जिस पर डबल एम लिखा हुआ था। तुम्हारी मुंह दिखाई, मीर ने मानूर के जन्म देते हुए कहा था। Wow Mir, it's so beautiful. तुमसे कम, मीर ने मुस्कुराकर कहा था। पहना दूँ? मीर ने पूछा, जबकि मानूर अपना दुपट्टा उतारना चाहा जो कि पिन्नू से बड़ा हुआ था। मीर ने वही टोक दिया और खुद आकर उसका दुपट्टा उतारा था। दुपट्टा उतारने के बाद मीर ने इंतहाई आराम से उसके गले में बारी हार सा आज़ाद किया था। मानूर मीर के लम्स पर खुद में सिमटे जा रहे थे। हार उतारने के बाद उसने वो चेन उसे पहनाई। इसी चेन पर अपने देखते हुए लब रख दिए थे। मानूर का सांस सीने में अटकने लगा था। मीर ने आहिस्ता से मानूर के बालों को भी पिन्नू से आज़ाद किया था। उसके बालों पर अपना चेहरा छुपाते हुए गर्दन पर अपना लम्स छोड़ा था, जबकि मानूर जी जान से कांप उठे थे। प्लीज़ मीर नहीं, मेरी जान, आज के दिन आज नहीं तो कोई मज़ाहमत काम नहीं आएगी, ना ही मैं पीछे हटूंगा। कितना तड़पा हूँ मैं तुम्हारे लिए, कितना इंतज़ार किया है मैंने इस दिन का, अब वो नहीं। कहकर मानूर पर झुक गया था। उसका शर्ट लेस देखकर मानूर का दिल हलक को आया था। मीर ने बारी बारी अपने लब उसकी आंखों पर रखे, फिर गा पर उसके नाक में जो बाली थी ना, उसके नाक में जो बाली थी उस पर लब रखते हुए आस्ता से उतारा था। फिर उसकी चूड़ियों को जिनकी खनकते हुए आवाज़ पर मीर को पसंद थी, और फिर पायल से उसके पाँव आज़ाद करवाते उसके पाँव पर लब रख दिए थे, जबकि मानू ने तड़प कर उसके जाम देखा था। अब मीर के हाथ उसके लहंगे की डोरियों से उलझ रहे थे, जबकि मानू को लगा अब वो सांस नहीं ले सकेंगे। मीर ने उस पर हावी होते हुए उसकी शाहराग पर अपने लब रखे थे, जिस पर मानूर कांप उठे थे। उससे पहले कि मानूर कुछ कहती, उसकी आवाज़ कहीं दब कर रह गई थी। उसके सांसों पर मीर असलान भट पूरी तरह से काबज़ हो चुका था। आहिस्ता आहिस्ता रात से रुकते जा रही थी, लेकिन मीर का जुनून मज़ीद शिद्दत एख्तियार करता जा रहा था। मीर ने मानूर का किसी कांच की गुड़िया की तरह खुद में समेट लिया था, समो लिया था। जब उसकी कोई भी मज़ाहमत कारामद साबित ना हुई तो थक हार कर वो अपना आप मीर को सौंप गए थे। उसकी खुद सुपुर्दगी देखकर मीर भी सरशार हुआ था। खिड़की से नजर आता चांद भी उनके हसीन मिलन पर मुस्कुरा रहा था। मिशाल कब से एक ही पोजीशन में बैठी बैठी थक गई थी, लिहाजा वो उठी और शीशे के सामने आ खड़ी हुई ताकि खुद को इस भारी ज्वेलरी से आज़ाद करवा सके। ना जाने दाइम कहाँ रह गया था। उसने सोचा अभी वो उतारने ही लगी थी कि उसको अपने पीछे किसी की आहट महसूस हुई। उससे पहले कि वो पलटती, दाइम ने पीछे से उसे अपने हाथ में लिया, जिस पर वो बुखला से गई थी। दाएं आप कब आए? हम्म, तो तुम चेंज करने लगी थी। अभी तक मैंने तुम्हें जी भर कर देखा भी नहीं है और तुम फिर मेरे अरमानों का कत्ल करने वाली थी। कहते हुए दाइम ने उसके कमर पर अपनी गिरफ्त साध की थी, जिस पर मिशाल के मुंह से करा निकले थे। नहीं, वो मैं थक गई हूँ ना, इसलिए आराम करते हैं। दाइम ने उसके बहाने पर मुस्कुराया था, जबकि झटके से उसका रुख अपनी जानिब मोड़ा था। वो बेहुद सा रह गया था उसको देखकर। कोई इतना हसीन कैसे हो सकता है? उसके लिए ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि वो बनी सवारी हसीन लगती है या फिर सादगी में। बड़ी बड़ी काली गहरी भी आंखों में काजल, पलकों पर मस्कारे के साथ ही आई लाइनर्स, होंठों पर डार्क रेड कलर की लिपस्टिक, कानों में भारी झुमके, खूबसूरत दुधिया गर्दन में भारी हार, नाक में खूबसूरत नथली और माथे पर माथा पट्टी, हाथों में चूड़ियाँ, पाँव में पायल, वह मुकम्मल उसकी दुल्हन लग रही थी। वह बेहुद सा हुआ था। उससे पहले कि वह कोई पेशरफ्त करता, वह फ़ौरन से उसके हसाब से निकली और खिड़की के पास जाकर खड़ी हुई। उसका दिल धड़क धड़क कर कर पागल हुआ जा रहा था। हथेलियां पसीने से भीग गई थी। यकायक दाइम उसकी जानिब बढ़ा था, उसका रुख अपनी जानिब मुड़ा था। लिटिल फैरी, तुमने कहा था कि मेरे लिए गाना गाओगे, कब गाओगे? मिशाल ने नजर उठाकर दाइम के जानिब देखा था, जो आंखों में मासूमियत लिए उसी के जानिब भी देख रहा था। वो इससे वो उससे इतनी मोहब्बत करने लगी थी कि उसे उसकी जान भी मांग लेता ना तो वो भी खुशी खुशी दे देती। और वो तो फिर उसका महरम था, उसका अपना। अब उसकी सांसें उसके साथ होने से चलनी थी। मिशा ने बेसाख्ता दाइम को देखकर गाना शुरू किया था।
तू जो मिला सब मिल गया, दिल की नमाजें चाकर पहुंची फलक से आगे, तू जाके पाया तुझको मेरे रहनुमा। जबकि दायम दीवाना आवाज़ उसके चेहरे की जानब देख रहा था। दायम को शायद किसी की आवाज़ इतनी खूबसूरत लगी हो। मिशाल ने प्यार भरी नज़रों से उसके जन्म देते हुए कहा था, जबकि दायम उसकी इस अदा पर मुस्कुरा दिया था। मिशाल ने दायम की गोद में सर रखते हुए कहा था, जबकि मिशाल तो दायम को आज हैरान पर हैरान कर दिए। Daim, I love you, I love you so much, I can't live without you. Daim को उसके इशारे पर अपनी रगों में सुकून उतरता हुआ महसूस हुआ था। वो आगे बढ़ा, उसकी पेशानी पर अपने होंठ रखे थे। मुझे भी मोहब्बत है तुमसे माय लिटिल फेरी, सिर्फ आपको ही नहीं मुझे भी आपसे मोहब्बत है। आप हैं तो आपकी लिटिल फेरी है, आपके होने से मेरी सांसें चलती हैं। मुझे कभी भी छोड़कर मत जाइएगा वरना मैं मर। उससे पहले कि मिशाल कुछ कहती, दायम ने उसके अल्फाज उसे छीन लिए थे। दायम दुरानी की दीवान की अरूज पर थी, वह मदहोश होता जा रहा था, जबकि मिशाल की आंखें उसकी पुरशिद्दत गिरफ्त पर नम हुए थे। जब उसे लगा कि वह सांस नहीं ले पा रही, जब जाकर उसने उसकी गिरफ्त से आज़ाद किया था। मिशाल का चेहरा लहू रंग हो गया था, वह गहरे गहरे सांस लेने लगी थी। जब दायम ने एक मरतबा फिर से उसको अपनी जानब खींचा था। वह कटी हुई डाली की तरह उसके सीने से आ लगी थी। दायम उसके कान में जानलेवा सरगोशी करने लगा था। कहा था ना माय लिटिल फेरी, तुम्हें बताऊंगा कि दायम दुरानी किस कदर मोहब्बत करता है तुमसे, लेकिन जाने मन ये मेरी शिद्दत का एक परसेंट भी नहीं है। दायम की बेबाक गुफ्तगू सुनकर मिशाल से नज़र उठाना दोबारा हो गया था। यका यक दायम की नज़र मिशाल की नथली पर पड़ी थी। जानती हूँ मिशाल, मुझे आज तुम्हारी ये नथली अपनी रकीब मालूम हो रही है। पूछो क्यों? क्यों? मिशाल ने घबराते हुए कहा था, क्योंकि ये मेरे काम में खलल पैदा करेगी ना। दायम के यूं कहने पर मिशाल के दिल की हवा निकल दायम के यूं कहने पर मिशाल का दिल निकल कर हलक को आ गया था। दायम बाखूबी मिशाल के धड़कनों को सुन रहा था। उसकी शिद्दतें मिशाल को खुद में समेटने पर मजबूर कर दिए। दायम आप बहुत। उससे पहले कि मिशाल कुछ कहती, दायम ने उसे अपने बाजू में पड़ लिया था। दायम क्या कर रही है, नीचे उतारे मुझे। ओहो यार लिटिल फेरी, तुम्हारी मुंह दिखाई तो देने दो मुझे। दायम ने आहिस्ता से मिशाल को बेड पर बिठाया था और फिर ड्रा से एक महमली डिब्बियों में से एक खूबसूरत से हीरे की नोज पिन निकाल दी और मिशाल को दी थी। वाओ दायम, ये कितनी खूबसूरत है ना? नहीं, मेरी लिटिल फेरी के मुकाबले में ये कुछ भी नहीं है। दायम आगे बढ़ा और मिशाल की नथनी उसके नाक से उतारी। उसका लम्स महसूस करती मिशाल खुद में सिमटने लगी थी और आगे बढ़कर अपनी दी हुई नोज पिन उसकी नाक में पहनाए थे और झुककर उसकी नाक पर अपने लब रखे थे। मिशाल उसका लम्स महसूस करती खुद में सिमटने लगी थी। उससे पहले कि मिशाल उससे दूर होती, उसने मिशाल की कमर पर हाथ रखकर उसको अपने जान में खींचा था और उसके गर्दन में अपना चेहरा छुपाते हुए कहने हमारे लुत आवाज में कहने लगा, लिटिल फेरी तुम्हारी आवाज़ भी तुम्हारी तरह बहुत खूबसूरत है। कहकर उसके गर्दन पर उसके अपने होंठ रखे थे, जबकि मिशाल जी जान से कांपे थे।
मिशाल की चूड़ियों की खनक, उसकी पायल के छन छन दाइम को मजीद मदहोश कर दी। दाइम ने एक नज़र उसके जाम देखा, फिर आगे बढ़कर उसका दुपट्टा उतारा था। मिशाल का नफ्स बुरी से बिगड़ा था। उसने झटके से उसके कुंडले बाल जिनका वो असीर था शुरू से खोले थे और फिर माथा पट्टी को उतारते हुए उसने उसके माथे पर अपना लम्स छोड़ा था। फिर आहिस्ता से उसकी आंखों पर अपना लम्स छोड़ा था। फिर गालों पर। मिशाल की तो जान हवा हो रही थी दाइम की बढ़ती हुई जसारतों से। झुमके उतारने के बाद उसके कान की लो को चूमने के साथ साथ साथी से काटा था, जिस पर मिशाल की सिसकारी निकली थी। उसके नाजुक गाल से बारी हार को आज़ाद करते उसकी शहरग को चुमा था। फिर हाथों से चूड़ियाँ उतारते हुए उसकी महमली कलाइयों पर अपना लम्स छोड़ा था। फिर उसके पाँव से पायल आज़ाद करते उसके पाँव को चूम लिया, जिस पर मिशाल तड़प उठे थे। दाएं प्लीज़, मिशाल ने इल्तजाइया कहा था, जबकि दाइम ने एक नज़र उठाकर उसको देखा था और फिर झटके से उसे अपनी गोद में उठाया था। हम्म, बोलो, क्या कहना चाहती हो मेरी जान? वो वो दाइम, आप प्लीज़ ऐसा मत किया करें। कैसा ना किया करो? दाइम ने मुस्कुराते हुए कहा था, जिस पर जबकि मिशाल ने रोने वाली सूरत बनाई थी, जिस पर मिशाल का कहकहा बुलंद हुआ था। दाइम जी, दाइम की जान, मुझे आपसे बातें करनी है। मेरी जान, इस वक्त बातें करनी है तुम्हें, बल्कि इस रात को बातें ही कौन करता है, इस रात को सिर्फ महसूस किया जाता है। दाइम के इस कदर बेबाक अंदाज़ पर मिशाल का चेहरा सुर्ख हो गया था। दाइम प्लीज़ तंग मत किया करें मुझे आप, मिशाल ने हपकी से कहा था। हम्म, बोलो, क्या बातें करनी है मेरी लिटिल फैरी को मुझसे? आप प्लीज़ सबको ना मारा करें ना, मुझे पता है आप सीक्रेट एजेंट है, लेकिन आपका हाथ बहुत भारी है, मिशाल ने मासूमियत से आंखें पटपटाते हुए कहा था, जिस पर दाइम हंस दिया था। अरे मेरी लिटिल फैरी, जो लोग बुरे होते हैं ना, मैं सिर्फ उनको मारता हूँ और किसी को नहीं, दाइम ने कहा तो मुस्कुराई थी। बाद में मिशाल अपनी मासूमियत से दाइम को बहुत हंसाती रही। वो इंसान जिसके चेहरे से मुस्कुराहट बिल्कुल गायब हो गई थी, वो मुस्कुरा रहा था। वजह उसकी लिटिल फैरी थी, वो लड़की नहीं, उसके जीने की वजह थी और वो उसकी संगत में हंसता ही चला गया था। लिटिल फैरी, तुम जानती हो तो मेरे जीने की वजह, मुझे छोड़कर कभी मत जाना, वरना तुम्हारा ये दीवाना मर जाएगा। मिशाल उसकी तरफ पर तड़प उठी थी और नफ़ी में सहलाती उसके होंठों पर हाथ रख गए थे, जबकि दाइम ने उसकी हथेली को चूम लिया था और उसे उठाने अपने और उसे उठाए हुए अपने बैग के जाना बढ़ गया था। दाइम, बहुत तड़पा हूँ तुम्हारे लिए, तुम्हारी कुर्बत के लिए। ये लम्हे जाने मत दो, महसूस करो खुद को, मेरी वहशतों को करार दो, सुकून दो मुझे। दाइम को शर्ट लैस देकर मिशाल ने बेडशीट को मुट्ठी में दबोचा था। कहते हुए दाइम ने उसकी सांसों को अपने दस्तरस में लिया। उसके लहजे में शिद्दत, तड़प, जुनूनियत महसूस करते हुए मिशाल जी जान से लजे थे। मिशाल ने हल्की सी मज़ाहमत करने की कोशिश की थी, जिस पर दाइम ने अपनी गिरफ्त इतनी मजबूत की थी जिससे मिशाल को अपना सांस बंद होता हुआ महसूस हुआ था। पूरी रात वो नन्ही जान उसकी शिद्दतों को बर्दाश्त करती रही। उसका हर अंदाज जुनूनियत और दीवानगी इख्तियार किए हुए था। मिशाल को दाइम ने खुद में किसी मता जान की तरह समेट लिया था। उसकी बाहों में अब वो खुद को खुशकिस्मत तसव्वुर करने लगे थे। पूरी रात वो उसको अपनी शिद्दत मोहब्बत की बारिश में भिगोता रहा और वो उसके संग संग भीगते चले गए। चांद सितारे भी उनके इस कदर हसीन मिलन पर मुस्कुरा दिए थे।
सुबह मीर मानूर को जगा रहा था। नमाज के साथ उसके साथ मिलकर शुक्राने के नौफिल अदा करने का इरादा रखता था, क्योंकि मानूर की शक्ल में उसे सिर्फ मोहब्बत ही नहीं उसकी पूरी दुनिया मिल गई थी और अब वो अपने रब को उसका शुक्र अदा करना चाहता था जो उसे उसने अता किया था। उठो ना नूर। मीर ना करें, पूरी रात आपने सोने नहीं दिया और अब भी। मानूर नींद में बोली। मीर के होंठों पर एक शरीर मुस्कुराहट बिखर गई थी। अच्छा मतलब तुम ऐसे नहीं उठोगी, मैं अपने तरीके से उठाऊँ आपको अब, मीर ने कहा, जबकि मानूर अब उसकी बाग का खासा असर न हुआ था। एक मिनट लगा था मीर को अपने जुनून उस पर लौटाने में और वो गड़बड़ा कर उठी थी, लेकिन उसकी गिरफ्त मजबूत थी। चंद लम्हों बाद वह अलग हुआ तो वह कमल में अपना चेहरा छुपा गए थे, अपना हुलिया देकर जिस पर मीर हंस दिया था। उठो, अब मैं बाहर जा रहा हूँ, शावर लो और फिर नवाफिल अदा करेंगे शुक्राने के। मानू ने सर असबाब में हिलाया था और मीर के जाने के बाद शावर लेने चल दिए थे। दोनों ने एक साथ ही नमाज पढ़ी थी। कितना खूबसूरत वक्त था ना, कितने खूबसूरत लम्हे थे जब वो साथ थे। एक पाक और जायज़ रिश्ते का एहसास ही अलग होता है। मिशाल की आंख खुद ब खुद खुल गई थी। हालांकि दाइम उसे पूरी रात सोने नहीं दिया था, लेकिन उसका पूरी रात जगा कर खुद अब सुकून से सो रहा था। बेसाख्ता मिशाल की नज़र उसके चेहरे पर पड़ी। वो कोई शहजादा ही था। नीली गहरी आंखें जो इस वक्त बंद थी, काले रंग के बाल, खूबसूरत अनाबी लब, हल्की हल्की बेड़ में लंबी घनी पलकें, मगरूर खड़ी हुई नाक। वो बेशक मुकम्मल और हसीन मर्द था। मिशाल के दिल में एक हवा जागी थी और दिल के हवा पर अमल पैरा होते हुए उसने दाइम के माथे पर अपना नाजुक लम्स छोड़ा था। उससे पहले कि वो पीछे होती, दाइम जो कि जाग रहा था उसकी एक एक हरकत मुलाहिज़ा फरमा रहा था। उसकी कलाई पकड़ कर अपनी जान खींचा और सीधी उसके सीने से आ लगी थी। प्लीज़ दाइम, क्या कर रहे हैं, छोड़े। गुजरी रात की वो कुर्बत के लम्हे याद करने पर मिशा का चेहरा गुलनार हो गया था, जिसको दाइम ने दिलचस्पी से देखा था। तो दाइम, आपसे एक बात करनी है। हम्म जान बोलो। दाइम हमार अलूद आवाज़ में गोया हुआ था। क्या मैं आपकी अमामत में नमाज़ पढ़ सकती हूँ? जबकि दाइम ने बेचैनी से उसकी जान देखा था। मैं इस पाक ज़ात का शुक्र अदा करना चाहती हूँ जिसने मुझे इंसान की शक्ल में फरिश्ता अता किया। मिशा ने आंखों में मोहब्बत समाये हुए कहा था, जबकि दाइम तो गोया उसके हिसाब पर सरशार सा ही हो गया था। और आगे बढ़कर उसे खुद में बेच लिया था। फिर दाइम ने फिर मिशा ने दाइम की अमामत में नमाज अदा की थी। आज वो मुकम्मल थे, उनकी शिद्दत मोहब्बत मुकम्मल हुई थी। आज हकीकत में उनका अल्लाह इन चारों से खुश हुआ था, क्योंकि बेशक कुरान पाक में कुरान मजीद में फरमाया गया है, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। आज इन चारों का वलीमा था। दाइम अमीर ने ब्लैक और वाइट कलर के थ्री पीस सूट पहने होते, जबकि मिशाल और माहनूर ने वाइट कलर की मैक्सियाँ मैक्सियाँ ज़ेब-तन कर रखे थे। आज वह चारों एक दूसरे के साथ नज़र लग जाने की हद तक प्यारे लग रहे थे। दाइम की एक रात की मोहब्बत पर मिशाल टूट कर रो पाया था, जबकि माहनूर भी बहुत ही खिली खिली इंतहाई खुश लगे थे। मीर की मोहब्बत ने उसका रवां रवां महका दिया था। कितने मुकम्मल लगते हैं वो चारों साथ में।
जैसे एक दूसरे के लिए बनाए गए हों। डांस सेशन शुरू हुआ था। दायम और मीर ने इन दोनों के जानम पड़े थे और इन दोनों ने भी फ़ौरन अपने हनाई हाथ इन दोनों के हाथों में थमाए थे। वो चारों एक दूसरे में खोए हुए थे, गुम थे। वक्त थम सा गया था। हर तरफ महकती हुई कलियां खिल रहे थे, परिंदे चहक रहे थे, हर सो खुशियां ही खुशियां थी। रात को मीर जब रूम में दाखिल हुआ तो मानूर कपड़े चेंज करके नाइट सूट पहनकर सोने जा रही थी। यार नूर, बहुत ही जालिम बीवी हो तुम। वो क्यों? मानू ने मीर से पूछा। यार मुझे खुद को देखने तो देती, मेरे लिए तैयार हुई हो ना तो चेंज क्यों किया? शाम से देख तो रहे हैं, मानू ने हंसते हुए कहा। उसे पहले कि वह होशियारी से फरार होती, मीर ने उसे जा लिया था। ना बेगम साहिबा ना, मुझसे बचना वो भी एजेंट मीर असलान भट्ट से नामुमकिन है, और तुम्हारा तो बचपना सख्त नामुमकिन है जाने मीर। मानू उसकी मैंने ये सरगोशी पर कांप उठे थे। मीर प्लीज़ मुझे नींद आ रही है, और वैसे भी आप अपनी मनमानी बहुत कर ली है अब। हाँ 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 जाने मन, सिर्फ मेरी ही मनमानी चलेगी सिर्फ इस मामले में, बाकी मैं सारे के सारा तुम्हारा हूँ, जब चाहे जो हुक्म चाहे चला सकती हो। मी की बेबाक बात पर मानूर का चेहरा गुलनार हुआ था, जबकि वह मुस्कुराता हुआ उस पर अपनी अपनी चाहत निछावर करने लगा था। रात को मिशाल बड़ी मुश्किल से दाम की लो देती नजर से बचकर रूम में आकर जल्दी से इस हैवी ड्रेस से निजात हासिल करना चाहती थी, क्योंकि वह बहुत थक गए थे। ज्वेलरी उतारने के बाद वह पलटी थी, लेकिन किसी पत्थर नुमा चट्टान से उसका सर जा टकराया था। कहाँ my little फेरी, कल भी और आज भी तुम मुझसे भागने का मौका तलाश कर रही थी, उसकी सज़ा मिलेगी तुम्हें अब, कहते हुए दायम ने मिशाल की कमर में हाथ डालकर उसे करीब किया था। वो सीधा उसके सीने से जा लगी थी। उसकी पुरतपिश निगाहें खुद पर महसूस करती मिशाल खुद में सिमटे थे। वह मुसलसल खुद को उसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाने की कोशिश में हलकान हो जा रहे थे। जब मानती हो मुझसे भाग नहीं सकती तो ऐसा क्यों करती हो my little फेरी? दायम ने हमा ज़दा व आवाज़ में कहा था, जबकि मिशाल थक कार कर उसके सीने पर ही अपना सर टका गए थे। दायम उसकी हरकत पर मुस्कुरा उठा था। आप बताओ क्या सजा दूँ? उसे नरमी से उठाते हुए बेड पर लाया था। उसे बेड पर लटाकर खुद उस पर झुका था, जबकि मिशाल का दिल उसके कानों में धड़क रहा था। तो दायम मुझे नींद आ रही है। लिटिल फेरी कोई सो, कोई सॉलिड रीज़न देती तो रिहाई मिलती, अब तो तमाम उम्र मेरी कैद में रहना है तुमने, कहते हुए दायम उसको अपनी शिद्दत मोहब्बत से बावर करवाता गया था। मीर मीर, मानूर खुशी से उछलती हुई मीर के पास आई। हम्म क्या हुआ जाने मीर? मीर जो कि फ़ोन में मसरूफ़ था, फ़ोन को साइड पर करता हुआ मानूर को खींच के अपने करीब बिठा चुका था। मीर वो ना? मानूर शर्माती हुई कहने लगी। हाँ क्या वो?
वो ना, वो तुम माँ और मैं पापा बनने वाले हैं। व्हाट? मीर की आंखें हैरत से खुल गई थी, जबकि मानूर खुद को कोसती हुई कहने लगी, वह इतना खुश थी इस खबर के बाद कि उसके मुंह से उल्टा जुमला निकला था। मेरा मतलब है आप पापा और मैं मामा बनने वाले हैं। मानू ने मुस्कुराते हुए कहा था। ओ my God Mahnoor baby, I just love you so much. वो दीवाना वार उसके चेहरे पर अपना लम्स छोड़ने लगा था। तुम सोच नहीं सकती मैं कितना खुश हूँ। मीर ने खुश हुए कहा था। मैं भी बहुत खुश हूँ, मानूर भी मुस्कुराते हुए कहने लगी, जबकि वो अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए मानूर को खुद में बीच गया था। मिशाल को जब से पता चला था कि वो प्रेग्नेंट है तब से वो खुशी से फूले नहीं समा रही थी, लेकिन दाइम को बताते हुए सोच कर ही शर्म से बुरा हाल हुआ जा रहा था। शाम को मिशाल जब रूम में आए तो दाइम लैपटॉप पर अपना कुछ काम कर रहा था। मिशाल और मानूर ने अब अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दी थी और अब बस उनके फाइनल पेपर्स का रिजल्ट आना बाकी था। इन चारों सालों में इन चार सालों में बहुत कुछ बदल गया था, लेकिन एक चीज़ जो नहीं बदली थी वो थी इन चारों की शिद्दत मोहब्बत। दाएं मिशाल दाइम से डरती तो ना थी, लेकिन इस तरह की बात करने पर उसका दिल सूखे पत्ते की तरह मानत नजर आता। तो फिर फितरी शर्म हया। हम्म माय लिटिल फेरी, वो लैपटॉप साइड पर रखता हुआ बोला था। मिशाल और दाइम अब अपने न्यू घर में शिफ्ट हो गए थे, जो कि दाइम ने बहुत चाव से बनवाया था मिशाल के लिए। दाइम उसे अपने सिवा खाना बनाने के और अपने काम करने के कुछ करने ना देता। मैड हर वक्त उनके साथ होते थे। ऐसा ही बिल्कुल मानूर के साथ भी था। वो भी सिर्फ मीर के ही काम करते थे, बाकी सारे कामों के लिए मीर ने मुलाजिम रखे हुए थे। वो वो कुछ बताना था आपको? हम्म लिटिल फैरी बोलो। दाइम अपना चेहरा मिशाल के गर्दन में छुपाता हुआ बोला, आप पापा बनने वाले हैं। What are you serious Mishal? My God, thank you, thank you so much. तुम सोच नहीं सकती मिशाल, तुमने मुझे कितनी बड़ी खुशखबरी दी है। दाइम ने मिशाल के हाथ चूम लिए थे और उसे खुशी के मारे गोद में उठा लिया था। Thank you so much my little fairy, I love you, I love you too. Mishal मुस्कुराते बोलती। वो चारों अब मुकम्मल होने जा रहे थे, क्योंकि इन लोगों के यहाँ अब नन्हे मेहमानों की पैदाइश होने वाली थी। ज़िंदगी में दुख जिस शिद्दत का भी हो, अल्लाह ने आपको आपके हिस्से का सुख भी ज़रूर देता है। आपका हिसाब किताब शायद गलत हो जाए, लेकिन उसके सारे पास सारा हिसाब किताब बिल्कुल अपनी असली हाल में मौजूद होता है। वो अगर दुख से गुजारता है तो सुख की इसी दर से मिलेगा। जर्द पत्ते जहाँ से उतरते हैं ना, सब्ज़ पत्ते भी वहीं से निकलेंगे। आपको बस इस पाक ज़ात की ज़ात पर भरोसा करना है। बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। छः साल बाद। मामा, मामा, लिटिल फैरी क्या है भाई, मेरी नाक में मुझे दम करके रखा हुआ है आप तीनों बाप बेटू ने। मिशाल जो इन तीनों के लिए मिल्क शेक बना दी, ट्रे में गिलास रखते हुए ऊपर आते हुए बोले। मिशाल कायम के घर दो जुड़वा बेटों की पैदाइश हुई थी। बड़े बेटे का नाम दुरेद दुरानी था, जो कि दाइम की तरह ही खूबसूरत था, गहरी सब्ज़ आंखों का मालिक, पुरइसरार मुस्कुराहट और चेहरे पर संजीदगी, शिद्दत और जुनून तो उसमें कूट कूट कर भरा हुआ था। जो चीज़ दुरेद दुरानी की मलकियत हो उसे कोई छूने की कोशिश करे, बस फिर तो वो गया काम से। जबकि छोटा बेटा रायम दुरानी, जो मिशाल की ही तरह ज़िद्दी और जुनूनी था, अलबत्ता उसकी आंखें ग्रे कलर की थी, जो चीज़ रैम दुरानी के पसंद आ जाए उसे ना मिले तो वो छीन लेता है। लेकिन मुस्कुराहट पर तो बाप पर ही गए थे। मामा मामा जल्दी करे, चाचू चाची और दानीन और असमीर आने वाले होंगे। राम का नाम लेने की देर थी दानीन की के दुरेद के कान खड़े हुए थे। हाँ भाई जल्दी से फिनिश करो ये शेक, फिर नीचे चलते हैं। वो दोनों शेक पीने लगे थे। मीर और मानूर का एक बेटा और एक बेटी थे। बड़ा बेटा असमीर अरसलान भट्ट, जबकि छोटी बेटी दानीन मीर अरसलान भट्ट। वो चारों अपनी ज़िंदगी में इंतहाई खुश थे। वो चारों अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए ना थकते थे। दुरेद और रायम अब दोनों नीचे की जाना भाग गए थे, जबकि मिशाल जो कि आईने के सामने खड़ी लिपस्टिक लगाए थे, अचानक ही खुद को किसी के हसाब में पाया था। उसने सामने देखा तो दाइम ने उसे जकड़ रखा था। माय लिटिल फेरी, अब तुम बाहर कहाँ आती हो? आप तुम हाथ कहाँ आती हो? हर वक्त मेरे छोटे नमूनों से लगी रहती हो, मेरे लिए टाइम ही नहीं मिलता। अब दाइम ने गिला किया था। दाइम क्या हो गया है? आप जानते हैं ना आपकी लिटिल फेरी आपसे कितना प्यार करती है, चाहे जो भी कुछ भी हो, कितनी मसरूफ़ क्यों ना हो, आपसे कभी गाफिल नहीं होते। मिशा के कहने पर दाइम ने उसके माथे पर अपना लम्स छोड़ा था। उससे पहले कि उसके होंठों पर झुकता, नीचे से आवाज़ें आना शुरू हो गए थे। मामा पापा आ जाएं, चाचू चाची आ गए हैं। यह आवाज़ रायम के थे। हाय किसी से क्या गिला करा, मेरी औलाद ही मेरी रोमांस की दुश्मन है। हा हा हा, मिशा का कहकर बुलंद हुआ था, जिस पर दायम भी मुस्कुरा दिया था। दोनों साथ में ही नीचे आए थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हो नूर? मैं ठीक हूँ, तुम बताओ कैसी हो मिशी? मिशाल और मानूर, दायम और मीर एक दूसरे से मिलने लगे थे। यार नूर बता अब मैं इनका क्या करूँ, तीनों मुझे बहुत तंग कर दिया। मिशाल मानूर को बताने लगी तो सभी हंस पड़े, जबकि मानूर बोले, बहन आप क्या बोलूँ तुझे, मेरी तो अपनी किस्मत फूट गई है। तीनों यानी कि मीर, अजमीर और दानीन ने जीना हराम कर दिया मेरा। मजाल है मुझे सुख का सांस लेने दे। सब जानते थे कि मानूर तो मजाक कर रही है। अब इस बात पर बैव सबके कह के बुलंद हुए थे। अजमीर और रायम अंदर खेल रहे थे, जबकि दुरेद दानीन को ढूंढता हुआ बाहर लान में चलाया था। कहाँ हो दानीन? दानीन तुम्हें पता है ना तुम मुझसे छुप नहीं सकती, बाहर आओ फौरन। वहाँ आपकी बाहर बाहर ना आई तो तुम जानती हो ना मुझे अपने तरीके से बाहर निकाल कर लाऊंगा। और तुम्हें पता है ना दुरेद दुरानी को बाबा अपनी बात दोहराने की आदत नहीं है। ये कहते हुए टाइम उसके होंठों पर एक पुरअसरार मुस्कुराहट ने छोड़ा था और उसकी ये धमकी कारामद साबित हुई थी। दानीन फ़ौरन बाहर आई थी, जबकि दुरेद की सब्ज़ आंखों में एक अलग किस्म की चमक दर रही थी। शोरी दीद। दानीन ने अपने नन्हे हाथ से अपने कान पकड़ कर मासूमाना सॉरी बोला था। इट्स ओके, मगर मुझसे कभी दूर मत जाना। नींद नहीं जाऊंगी ना? दुरेद ने बहुत ही उम्मीद से पूछा था। नहीं, दानी ने अपनी तोती ज़ुबान में जवाब दिया था, जिस पर दुरेद ने झुककर शिद्दत से दानी का गाल चूम लिया था और उसके कान में एक सरगोशी की थी जो उसके सर से गुजर गए थे। कहते टाइम में उसके लहजे में एक अजीब सी जुनूनियत, दीवानगी, वहशत और शिद्दत थी। My little fairy, it's not the end, it's the beginning.